लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले तमाम सियासी दल चुनावी तैयारियों में जुटे हैं। कई दलों में गठबंधन फाइनल हो रहे हैं तो वहीं सीटों के बंटवारे पर मंथन चल रहा है। कई दलों ने तो उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी, तो वहीं विपक्ष लगातार इस कोशिश में है कि यूपी को कैसे साधा जाए। कांग्रेस सपा की बात तो बन गई है, लेकिन सपा से अलग होकर स्वामी प्रसाद मौर्य ने विपक्ष की मुश्किलों को बढ़ा दिया है। इसलिए सपा के साथ कांग्रेस भी इस कोशिश में जुटी है कि स्वामी को साथ लेकर चुनाव लड़ा जाए। अब इसके लिए कांग्रेस की तरफ से क्या नई कोशिश की गई है, अब हम आपको बताते हैं। दरअसल कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव और प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे और प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने रविवार को समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से मुलाकात की। इस दौरान प्रत्याशियों के चयन और चुनाव प्रचार की साझा रणनीति पर विचार हुआ। वहीं प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे ने हाल ही में सपा से अलग होकर राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी बनाने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य से भी मुलाकात की थी। अब चुनाव के पहले स्वामी प्रसाद मौर्य और अविनाश पांडे की इस मुलाकात को अहम माना जा रहा है। इस मुलाकात के दौरान दोनों के बीच लोकसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन के विस्तार को लेकर चर्चा हुई। बताया जा रहा है कि स्वामी प्रसाद मौर्य की पार्टी भी इंडिया गठबंधन का हिस्सा हो सकती है, लेकिन अभी तक ये बात सामने नहीं आई कि स्वामी प्रसाद मौर्य खुद चुनाव लड़ेंगे या फिर उनकी पार्टी किसी अन्य को उम्मीदवार बनाएगी। एक चर्चा ये भी चल रही है कि वो कांग्रेस का दामन थाम सकते हैं। अविनाश पांडे रविवार को स्वामी प्रसाद मौर्य के आवास पर पहुंचे। मौर्य ने खुद सोशल मीडिया एक्स पर फोटो पोस्ट करते हुए इसकी जानकारी दी। उन्होंने अपने पोस्ट में कहा है कि दोनों ने औपचारिक भेंट वार्ता में इंडिया गठबंधन के विस्तार पर सकारात्मक चर्चा की। सपा छोड़ने के बाद उन्होंने तुरंत नई पार्टी बनाने का ऐलान किया था। अब अगर स्वामी प्रसाद मौर्य अपनी पार्टी की तरफ से इंडिया गठबंधन में आकर चुनाव लड़ते हैं तो माना जा रहा है कि कांग्रेस और सपा अपने हिस्से से कुछ सीटें स्वामी को दे सकती है। वहीं अगर स्वामी प्रसाद मौर्य कांग्रेस का दामन थामते हैं तो कांग्रेस अपने टिकट पर उन्हें लोकसभा के चुनाव में उतार सकती है। फिलहाल यूपी में विपक्षी एकता को मजबूत करने की कवायद चल रही है। आने वाले लोकसभा चुनाव में पसमांदा मुस्लिम समाज समाजवादी पार्टी के साथ ही रहेगा। उत्तर प्रदेश सहित आठ राज्यों में पसमांदा मुसलमानों की नुमाइंदगी का दावा करने वाले इस संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष अनीस मंसूरी ने रविवार को लखनऊ में प्रेस वार्ता में कहा कि हमारा संगठन लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी का समर्थन करेगा। उम्मीद पूरी है कि सपा नेतृत्व लोकसभा चुनाव में पसमांदा मुसलमानों को उम्मीदवार बनाएगा। ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम की ओर से मुस्लिम उम्मीदवार उतारे जाने से मुस्लिम वोट बंटने के सवाल पर अनीस मंसूरी ने कहा कि मुस्लिम वोट बिल्कुल नहीं बंटने वाला। ओवैसी की पार्टी बीजेपी की बी पार्टी है, सब जानते हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।